तेलंगाना की हैदराबाद सीट पर इस बार मुकाबला दिलचस्प होने वाला है। इस सीट से फिलहाल A I M I M chief Asaduddin Owaisi सांसद हैं। वहीं बीजेपी ने इस बार डॉक्टर माधवी लता को ओवैसी के सामने चुनावी मैदान में उतारा है। एक और ओवैसी होंगे तो वहीं दूसरी ओर कट्टर हिंदुत्व का चेहरा मानी जाने वाली माधवी लता होंगी। हैदराबाद सीट एआईएमआईएम का गढ़ मानी जाती है। यह सीट उन्नीस सौ चौरासी से ही एआईएमआईएम के पास है। असदुद्दीन ओवैसी के पिता सुल्तान सलाहुद्दीन उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार लोकसभा के लिए चुने गए थे। उन्होंने 20 साल तक इस सीट का प्रतिनिधित्व किया था। उसके बाद से ही उनके बेटे असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद से सांसद हैं। बीजेपी ओवैसी के खिलाफ नया चेहरा खोज कर लाई है। ओवैसी को उनके गढ़ में टक्कर देना आसान नहीं है, लेकिन माधवी लता इसके लिए तैयार हैं। जिस तरह हैदराबाद में ओवैसी का अस्पताल चलता है, जिसमें बहुत कम रुपयों में अच्छा इलाज मिलता है, ठीक उसी तरह माधवी लता का विरिंची नाम का अस्पताल है। वह इस अस्पताल की चेयरपर्सन है। इसके अलावा माधवी लता सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं और उनकी छवि हिंदू समर्थक रुख के कारण सुर्खियों में रहती है। इसके अलावा माधवी लता भरतनाट्यम नर्तकी भी हैं। वह हैदराबाद में होने वाले सामाजिक कार्यों में भी काफी सक्रिय रहती है। माधवी ट्रस्टों और संस्थानों के माध्यम से स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में काम करती हैं। वह लोपामुद्रा चैरिटेबल ट्रस्ट और लतामा फाउंडेशन की अध्यक्ष भी हैं। माधवी लता ने बेसहारा मुस्लिम महिलाओं के लिए एक छोटा सा कोष भी बनाया है और वह कई सांस्कृतिक संगठनों से भी जुड़ी रहीं। इसके अलावा वह एक गौशाला भी चलाती हैं और स्कूल कॉलेजों में हिंदुत्व और भारतीय संस्कृति पर भाषण भी देती हैं। 2019 के चुनाव में बीजेपी ने भागवत राव को ओवैसी के खिलाफ टिकट दिया था। उन्हें कुल दो लाख पैंतीस हजार दो सौ पचासी वोट मिले थे, जबकि ओवैसी को पाँच लाख सत्रह हजार चार सौ इकहत्तर वोट मिले। इस बार बीजेपी माधवी लता को अपना उम्मीदवार बनाया है। बीते एक दशक में तेलंगाना में बीजेपी का वोट शेयर बढ़ा है, जहां 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को सात फीसदी वोट मिले थे, वहीं 2023 के विधानसभा में 15 फीसदी वोट मिले। हाल ही में विधानसभा चुनाव में पार्टी ने पहली बार आठ सीटों पर कब्जा किया है, जिनमें हैदराबाद के आसपास की चारमीनार, कारवां, एलबी नगर, राजेंद्र नगर, अंबरपेट, कुतुबुल्लापुर और सनथनगर सीटें शामिल हैं। उधर बीजेपी की तरफ से शनिवार 2 मार्च शाम लोकसभा चुनाव के लिए एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई। इसमें भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह को भी टिकट दिया गया।
बीजेपी ने पवन सिंह को पश्चिम बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से अपना उम्मीदवार बनाया। हालाँकि, टिकट मिलने के 24 घंटे के भीतर ही पवन सिंह ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। उन्होंने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। भोजपुरी सुपरस्टार ने रविवार, 3 मार्च को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान किया। उन्होंने ट्वीट कर कहा, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को दिल से आभार प्रकट करता हूँ। पार्टी ने मुझ पर विश्वास करके आसनसोल का उम्मीदवार घोषित किया, लेकिन किसी कारणवश में आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ पाऊँगा। उन्होंने अपने इस ट्वीट में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को टैग किया है। रिश्ते में तो हम तुम्हारे कैप्टन लगते हैं, नाम है पांड्या, ये डायलॉग हार्दिक पांड्या ने बोला तो इससे सोशल मीडिया पर बवाल मच गया। इससे फैंस को लग रहा है कि हार्दिक ने रोहित शर्मा पर निशाना साधा। हार्दिक पांड्या को जब से मुंबई इंडियंस का कप्तान बनाया गया है, लोग उनसे चिढ़े हुए हैं। खासकर रोहित शर्मा के फैन उनको पसंद नहीं कर रहे। हार्दिक पांड्या पहले मुंबई इंडियंस का हिस्सा थे, लेकिन दो सीजन वे गुजरात टाइटंस के साथ थे। अब फिर से मुंबई में लौटे तो उनको कप्तानी मिली। यहाँ तक कि टीम को पाँच बार चैंपियन बनाने वाले रोहित शर्मा को उन्होंने कप्तानी से हटा दिया। ऐसे में हर कोई टीम मैनेजमेंट के फैसले की आलोचना कर रहा है और कप्तान हार्दिक पांड्या को भी उस तरह का सपोर्ट नहीं मिल रहा। ऐसे में जब उनका एक डायलॉग, रिश्ते में तो हम तुम्हारे कैप्टन लगते हैं, वायरल हुआ तो लोगों ने इसे रोहित शर्मा से जोड़ा। हालाँकि इसके पीछे की सच्चाई कुछ और ही है।